सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके नमस्कार दोस्तों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि ब्रिशब रासी वालों का आज का दिन यनी की 16 सितंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा दोस्तों अगर आप ये साड़ी बाते जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो के नीचे जैसरी गनेस कमेंट कर दें दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रियास करें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वेडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके प्रेम शंबंध के बारे में दोस्तों प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत ज्यादा नीचे है दोस्तों आज के दिन अगर आप किसी और इनसान की बातों को सुन कर अपने प्रेमी या अपनी प्रे को दुख हो कश्ट हो अगर ऐसा होता है तो आने वाले शमय के दोरान आपके प्रेम संबंध में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के द्रिश्टी कौन से आपका शमय सामाने रहेगा न जयादा बिहतर न जयादा खराब है आज के दिन आप अपने घर पड़िबार के माहौल को अपने घर के वाता बरन को अच्छा बिहतर और शांदार बनाने का प्रेयास करें दोस्तों अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिश्टी कौन से भी आपका शमय क शामान्य तोर पे बहुत जियादा बिहतर और सांदार है। दोस्तों आज से पहले अगर आपका पैसा कहीं रुक गया था, कहीं फस गया था, तो आज के दिन आप अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास करें। अगर आप ऐसा करते हैं, तो आने वाले शमय के दोरान धन संपती के मामलों में आपको कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा। दोस्तों अगर आपके श्वास्त की बात करें, तो श्वास्त के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान्य से बहुत जियादा नीचे है। आज के दिन आपको अपने रहन सहन और अपने खान पान के परती साबधानी बरतना होगा। अन्य था आने वाले शमय के दोरान आपके श्वास्त के मामलों में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के भाग्य साली अंक के बारे में। सफेद कपरा किसी साधू महातमा को दान कर दें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा। तो दोस्तों इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वेडियो को आप वाटसेप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद जैसी आराम। कर दें